हेलो दोस्तों S.k electronics work में आपको स्वागत है। दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, मेरे पास एक amplifier रिपेयर होने के लिए है, जिसके अंदर दोस्तों साउंड की प्रॉब्लम है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो भी इसका है, ये असेंबल amplifier है, वैसे कोई कंपनी नहीं है। अच्छा बना रखा है, डी टोन के नाम से है, डी ए यू आठ सौ एस। तो दोस्तों, इसमें जो प्रॉब्लम है, इसमें साउंड जो है काफ़ी ज़्यादा गंदा आ रहा है। और इसमें दोस्तों जो टोन वगैरह हैं वो रिप्लेस कर दिए गए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। टोन इसके रिप्लेस करे हुए हैं कि भाई, क्योंकि सबसे पहले ऐसी कंडीशन में टोन चेंज करके देखे जाते हैं। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में मेरे क्या क्या फॉल्ट आते हैं इसके अंदर, कैसे रिपेयर करना है, कहाँ कहाँ पे क्या क्या चीज़ चेक करनी है। चलिए पहले दोस्तों आपको फॉल्ट दिखा देते हैं। पहले सेट को यहाँ से ऑन करते हैं। तो हमने यहाँ से पहले स्विच को ऑन किया, उसके बाद दोस्तों यहाँ से इसमें ब्लूटूथ है तो ब्लूटूथ मोड पे आ चुका है। अभी हम क्या करेंगे दोस्तों, अपने इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करेंगे और इसमें सॉन्ग प्ले करके देखेंगे कि सॉन्ग अच्छे से प्ले हो रहा है नहीं हो रहा है। तो हमने कनेक्ट कर लिया है। तो ये देखिए इसमें स्पीकर ये वाला लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से साउंड आ रहा है, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मतलब फटाफटा साउंड आ रहा है इसके अंदर। और बहुत ही थोड़ा सा बहुत ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ा दे रहे हैं जब काम कर रहा है। ये देखिए, मतलब वो क्वालिटी आई नहीं रही इसके अंदर। ये देखिए, ये देखिए, ऐसा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम में सबसे पहले हमें क्या चीज़ चेक करनी चाहिए, सबसे पहले हमें चेक करना चाहिए जो ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी सेक्शन है ना, ये ये वोल्टेज सारी चीज़ जो है ना मेन कैपेसिटर तक वोल्टेज जा रही है नहीं जा रही है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले वोल्टेज चेक करेंगे, उसके बाद में हम ये चेक करेंगे इसका डीसी ऑफसेट सेट है या नहीं है, यानी कि जो ड्राइवर सेक्शन है, ये जो ड्राइवर सेक्शन लगा हुआ है इधर, ये ट्रांजिस्टर को जो बेस पे है वो सिग्नल दे रहा है नहीं दे रहा है, वो चीज़ चेक करेंगे। कैसे चेक करना है चलिए दोस्तों आपको कंप्लीट सिखाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है। तो सबसे पहले दोस्तों अपने मल्टी सेट को ऑन रखना है आपको ऐसी, और आवाज़ आपको बिल्कुल बंद कर देनी है, ठीक है ना। आवाज़ बिल्कुल बंद कर देनी है आपको। मल्टीमीटर यहाँ दिखाई दे रहा होगा, इसमें ऑटो मोड है, ऑटोमेटिक है। तो सबसे पहले क्या करना है, इसकी एक प्रोब दोस्तों ग्राउंड कर देनी है, एक प्रोब ग्राउंड कर देनी है यानी कि बॉडी से, ठीक है। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले क्या चेक करना है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ जो ट्रांसफार्मर की वोल्टेज, ये थोड़ा सा अप डाउन एक दो वोल्टेज होती रहती है क्योंकि दोस्तों ये अर्थिंग पड़ता है। तो पहली वोल्टेज चेक करते हैं, बारह आ रही है, ठीक है, इधर भी। तो अगली बारह चेक करते हैं, ये भी ठीक है, ये ग्राउंड है, इस पर वोल्टेज नहीं दिखाएगा, बीप साउंड दिखाएगा, ठीक है। तो बारह बारह बिल्कुल सही आ रही है। अब जो कैपेसिटर से होती है सोलह हो जाएगी क्योंकि दो चार वोल्टेज फालतू बनेगी, सही है। अब दोस्तों जो हमारा ट्रांजिस्टर लगे होते हैं, देखिए जो बैक साइड में ट्रांजिस्टर लगे हैं, चलिए मैं दिखा देता हूँ आपको कैमरा उतार के। तो आप देख सकते हैं दोस्तों जो बैक साइड में जो ट्रांजिस्टर लगे हैं, बैक साइड में यहाँ पे दोस्तों जो ये ट्रांजिस्टर है, देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार कुछ इस तरह से चार पिने मिल जाएंगे आपको।
नीचे देख सकते हैं ज़्यादा गैप है, नीचे देखिए ये यहाँ से इस पिन से इस पिन तक ज़्यादा गैप है और ऊपरली पिन से इस यहाँ तक कम गैप है। तो हमारा बेस कलेक्टर एमीटर ऐसे होगा, base collector emitter, base collector emitter, इस तरह से। तो बॉडी से, बॉडी से और बेस पे हम जो है ना कंटिन्यूटी चेक करेंगे। अगर बीप साउंड आ रहा है तो गलत है, अगर दोस्तों हमारी रीडिंग किलोम्स में आ रही है 500-700 तो हमारी ठीक है। दोस्तों मैं बताता हूँ, अगर इसमें डीसी ऑफसेट खराब हो जाता है तो दोस्तों जब भी हमारा क्या होता है, इस तरह का साउंड होता है। डीसी ऑफसेट क्या होता है, जब जब हमारा ड्राइवर सेक्शन जो है ये अच्छे से काम ना कर पाए ट्रांजिस्टर को चलाने के लिए, जब दिक्कत बनती है। और ये कहाँ से बनती है, क्या कंपोनेंट खराब होने से बनती है, कंप्लीट दिखाऊंगा, वीडियो लास्ट तक बने रहें। और जो चैनल पे नए हो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर देना। अब चलिए दोस्तों, जो बेस है यानी कि जो ग्रीन वाला वायर देख रहे हैं, जिसके में कम गैप है यहाँ से, और इस पर ग्राउंड चेक करेंगे कि भाई हमारी दोस्तों शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं आ रही या किसी वजह से कोई ऐसा रेजिस्टेंस तो नहीं आ रहा, क्योंकि शॉर्टिंग होगा तो सीधी सी बात है दोस्तों आउटपुट में आवाज़ ही नहीं आएगी और सीरीज बल्ब का फुल ग्लो होगा। लेकिन दोस्तों इसमें सीरीज बल्ब देख सकते हैं कोई भी ग्लो नहीं हो रहा है, उसमें पावर जो है नॉर्मल आ रही है, वोल्टेज बिल्कुल करेक्ट आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले अब यही चेक करते हैं, इसकी रेजिस्टेंस चेक करते हैं। तो हमने एक प्रोब यहाँ पे ग्राउंड करी और ग्रीन वाले पे दोस्तों हमने क्या किया, यहाँ पे रेड प्रोब लगाई, चलते हुए चलते हुए पे लगानी है। तो ये देखिए इकतीस ओम के आसपास रीडिंग आ रही है, शॉर्टिंग भी नहीं आ रही और इकतीस ओम आ रही है, देख सकते हो। दूसरे वाले के बेस पे देखता हूँ, यहाँ से दिखा दूँ आपको, सही दिखेगा, आप देखिए। और दूसरे वाले के बेस पे देखता हूँ, ये देखिए ये रीडिंग गलत आ रही है। तो दोस्तों यहाँ जो ये प्रीसेट लगा होता है ना, ये इसका ऑफसेट खराब हो जाता है, यानी कि ये काम करना बंद हो जाता है जब हमारी इस तरह की रीडिंग आती है, क्योंकि दोस्तों इस पे क्या है, किलोम्स में ज्यादा रीडिंग आनी चाहिए। तो ये जो प्रीसेट देख रहे हैं, ये प्रीसेट, इसके प्रीसेट की दोनों तरफ दोस्तों डीसी वोल्टेज आनी चाहिए, चाहे कम आओ, लेकिन डीसी वोल्टेज आनी चाहिए। चलिए एक तरफ देखते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक तरफ इधर है, एक तरफ इधर है और बीच में वाइपर होता है। थोड़ा सा मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको, थोड़ा बिल्कुल क्लियर दिखेगा। अब देखिए, अब आपको यहाँ से मल्टीमीटर दिखा देता हूँ। अब दोस्तों दोनों तरफ वोल्टेज चेक करनी है, पहली तरफ चेक करते हैं एट पॉइंट तिरालीस वोल्टेज है, दूसरी तरफ चेक करते हैं तो देखिए तीन सौ इकहत्तर बहत्तर चौहत्तर के आसपास रीडिंग आ रही है। तो इसका मतलब ये जो प्रीसेट है ये खराब हो चुका है। इसको अब कैसे चेक करना है, चलिए दोस्तों दिखा देता हूँ। मैं यहाँ पे आपको दोस्तों साउंड को जो है ना स्लो कर लेना है, साउंड को स्लो कर लेना है और यहाँ पे साउंड को बजा लेना है, एक बार साउंड को दोबारा से बजाना है, ध्यान देना। देखिए ये मैंने साउंड बजा रखा है, ठीक है। अब देखिए स्पीकर, अब ये प्रीसेट को डायरेक्ट करके देखता हूँ, कुछ ही सेकंड के लिए डायरेक्ट करना है, वैसे डायरेक्ट नहीं करना है। देखिए ये देखिए, क्योंकि डीसी ऑफसेट गलत हो जाएगा तो ट्रांजिस्टर खराब हो जाएगा। देखिए ये देखिए ये देखिए। तो इसका मतलब जो है दोस्तों, इसका जो रेजिस्टेंस है वो खराब हो चुका है। अब हमें करना क्या है, आप प्रीसेट डालो तो बार बार वही दिक्कत आएगी जल्दी जल्दी। तो हमें करना क्या है, इस यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा लेनी है, यानी कि वन नंबर से टू नंबर तक 500 से 700 ओम के बीच में कोई सी भी एक रेजिस्टेंस लगा लो, क्योंकि इसकी वैल्यू जो होती है वन के होती है। मैं दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ भी है साफ़ साफ़ ये देखिए वन के, आपको दिखाई दे रहा होगा वन के। ये देखिए वन के। और दोस्तों फोर के में वीडियो शूट है ये, फोर के में आप देख सकते हो फुल एच डी पे करके, फुल स्क्रीन करके। अब दोस्तों मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक 500 या 700 के बीच में कोई भी एक रेजिस्टेंस लूँगा, हाफ़ वाट, क्वार्टर वाट या वन वाट, कोई सी भी इसमें रेजिस्टेंस लगाऊँगा और हमारा काम बन जाएगा। चलिए दोस्तों मैं रेजिस्टेंस लेकर आता हूँ, अभी लगाता हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों हमने 680 ओम की एक रेजिस्टेंस ली है, ठीक है ना, ये देख सकते हो 680 ओम की एक रेजिस्टेंस ली है। अब इसको अब चलती लाइन पे देखिए, हम सोल्ड करके दिखाएँगे आपको, बिल्कुल लाइव दिखा रहे हैं, ये देख सकते हो। ये देखिए, अब मैं दोस्तों इसको यहाँ पे सोल्ड करूँगा, आवाज़ अपने आप ही बढ़ जाएगी और इससे कोई दिक्कत भी नहीं है, क्योंकि बहुत से अभी अपना दिमाग चलाएँगे कि सर इससे वो दिक्कत हो जाएगी, वो दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि हाफ पे चल रहा है प्रीसेट और ये हाफ पे चलता है, ठीक है ना। ये देखिए, और ऑफसेट भी अच्छा है, ठीक है ना, आप देख सकते हो, ऑफसेट देख लीजिए, ये देख सकते हो। अगर ऑफसेट गलत होता है बल्ब जो ग्लो होता। और अब देखिए साउंड भी आ रहा है क्लियर, ये देख सकते हो, ये देख सकते हैं कि ठीक है ना, बिल्कुल क्लियर है।
Finding life along the way, melodies we haven't played.
ये देखिए
No, I
कितना ही मंदा कर लो, कितना ही तेज कर लो, कोई दिक्कत नहीं आ रही अब,
don't echoing.
ठीक है। तो दोस्तों हमारा सेट बिल्कुल ओके हो चुका है, सिर्फ एक रजिस्टेंस डली और हमारा फॉल्ट जो है क्लियर हो चुका है। इस तरह की प्रॉब्लम आपके पास भी आए तो दोस्तों इस तरह सॉल्व कर सकते हो। और अब यहाँ पे दोस्तों रेजिस्टेंस मिलेगा, अब साउंड बीप साउंड मिलेगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट में। आज कितने, जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों। Please like and comment, subscribe, thank you.